नमस्कार, भारत वर्ष में महाराष्टर की अलग पहचान है। मसाला वनस्कति है हल्दी। आज हम महाराष्टर में की जानी वाली हल्दी के उत्पादम के बारे में जानकारी लेंगे। हल्दी के आउशदिय गुन हल्दी को अयर्वेदिक पदार्त मना जाता है। ऐसा मालने के पिछे इसमें मौझूद आउशदिय गुन है। इसके आउशदिय गुन कई बीमारियों से बचाये रखने और उनसे राहत दिलाने में मदद करते। वज्ञानी को उन्दवारा हल्दी को लेकर किये गए रिसर्च के मुताबिक। इसमें एंटी एक्सेडेंट, एंटी उप्लिमेंटरी, केलोरोटी, एंटी माइक्रोबियर, एंटी सेप्टिक, एंटी कैंसर, एंटी ट्यूमर, जीवर को सुरक्षित रखने वाला गुन, रदय को सुरक्षित रखने वाला गुन और किद्नी को सुरक्षित रखने वाला यानि उसे नुकसान से बच्चाने वाले इसमें बहुत सहे गुन हैं। इसके पूरो तयारी के लिए हमें क्या करना पड़ता है देखेंगे। हल्दी एक अउशदी वनस्पती है। यह फसल आठ से नौ महिने में आती है। इसके तीन से चार प्रजातियां हैं। पार्मा सिस्टम के बीच हल्दी बहुत मतोपुर्ण है। हल्दी उत्पाद में महराष्टर का हवामान आनुकुल है। हल्दी को मार्च एंड से जूल का पहला अपता तक लगाया जा सकता है। और इसकी फसल मार्च के आखित तक पूरी तरह से तयार होती है। हल्दी गर्म और आद्रवा जलवायों को अच्छी तरह सहन परती है। तापमान के आवशकता है। हल्दी को 640 से 42 मिलिमेटर के वार्षिक वर्षा वाले जलवायों में उगाया जा सकता है। इसको मिट्टी कैसे लगती है। इस फसल को मद्यम गुनवत्ता वाली अच्छी जल निकासी वाली मिट्टी के आवशकता होती है। यह फसल नदी के किनारे जल और मिट्टी में अच्छी तरह से उगती है। यह फसल 6 से 7.7 की नमी वाली मिट्टी में सबसे अच्छी वढ़ती है। बहुत पानी पकड़ने वाली ऐसी मिट्टी में हल्दी के कंद अच्छे तरह से विक्सित नहीं होते हैं पानी जड़कर रखने वाली मिट्टी नहीं चाहिए बीच प्रक्रिया उसके लिए बीच को संसाधित करने की अवशकता है बीच उपचार के लिए 10 लिटर पानी में पंफूद नाशक मिलाएं पिटव नाशक भी डालें हल्दी के बीच को इसमें 10 मिनित तक के लिए भिगो दे इससे बीच बहतर बनते हैं इससे उत्पादन का बहतर तरीका प्राप्त होता है दो गड़ों के बीच के दूरी 6 इंच होनी चाहिए दो पंक्तियों के बीच के दूरी कम से कम एक फूट होनी चाहिए यह 4 से 6 फिट लंबी फसल आती है शाक नाशी का प्रियों हल्दी लगाने के बाद मिट्टी के नम होने पर दूसरे से तीसरे दिन एक्राजीन 4-5 ग्राम प्रतिलिटर साथ ही दसवे से भारवे दिन गलाइगोसेट 4-5 मिली प्रतिलिटर पानी में भिगो दे हलाकि हल्दी के अंकुरन के बाद किसी भी शाक नाशी का उप्योग नहीं किया जाना चाहिए उर्वरी प्रबंद नाचू कि हल्दी एक कंद वाली फसल है इसलिए बहतर उपज प्राप्त करने के लिए इसे सेंद्री एक हाद लावधाई होता है इसे लिए प्रती एकड 25 से 30 वैलगाडी में अच्छी तरसे सडी उली गाय का गोबर इस्तेमाल करना चाहिए यदि गोबर उपलबद ना हूँ तो वर्मी कंपोस्ट या फिर जैवित खाद का भी प्रयोग किया जा सकता है रासाइनी कुर्वरकों का प्रयोग संतुलित एवन समय बद्द तरिके से करना चाहिए फसल के उगाई के बाद कटाई आठ से नौ महिने की फसल है हल्दी की पत्ती मिट्टी में सुकने के बाद हल्दी की फसल कटाई के लिए तया है पत्तों को काट देना चाहिए उसके बाद दो से तीन दिन बाद जमीन गर्म हो जाएगी जिस से जमीन की चटक जाएगी फिर हल्दी को फावडा या डंडे के मदद से जमीन से खोदा जाता है इसके लिए एक खास तरह का कुकर मिलता है इन शाखाओं को उस कुकर में पकाया जाता है पकने के बाद इने फैला कर सुखाया जाता है आठ से दस दिनों तक सुखने के बाद इन हल्दी को पॉलिशिंग ड्रम में मिला कर पॉलिश किया जाता है अब हल्दी बनकर तयार है एक एकड में 25 क्विंटल तक की उपज हो सकती है इसके लिए 10 से 11 क्विंटल बीच के आउशकता होती है सबसे पहले जमीन के जुताई की जाती है, रोटर को गुमाया जाता है और खाद को जमीन पर लगाया जाता है चार फूट पर फुहार बनाकर उसका गद्दा तयार किया जाता है भाग के दोनों और बीज को सौशादित और गाट करना पड़ता है उत्पादन हल्दी का उत्पादन भूमी के प्रकार, खेती की विधी, बीच के प्रकार, उरोरों की योजना, आदी पर निरवरतरता है एक एकड में अवसरतन सवासों से देड़ सो कुंटल गीली हल्दी और 25 से 30 कुंटल सुखी हल्दी का पैदावार होता है हल्दी के गड्डे ग्रेड के अनुसार अलग अलग होते हैं इसे 3 से 4 प्रकार में वर्गी प्रूत किया जाता है पहली उत्च गुनोता वाले हल्दी को अच्छे दाम मेंते हैं और फिर हल्दी का रेट निमन ग्रेड के अनुसार निदारित किया जाता है बीज के लिए रखे जाने वाले गड़ों को, जेठे गड़ों, अगूटे के गड़ों को और हलकुंडों को अलग करके जायादा और हवादार जगव पर रखना चाहिए। हम मूल बीज को फिर से ट्रांस्प्लांट कर सकते हैं या बेख सकते हैं। बाजार दुनिया के तुल्णा में हल्दी उत्पाद में भारत देश का 80% हिस्सा हैं। आंध्रप्रदेश, तमिलनाडू, उडिसा, महराष्ट्र ये राज्य के साथ ये फसल मुख्यरूप से तेलंगाना, असम, केरल, आधी में भी उगाई जाती हैं। महराष्ट्र में मुख्यरूप से सांगली, साताहरा, जलगां, नांदेर, उसमानाबाद, चन्रपूर, गोंदिया, वाशीम, सोलापूर, आधी जिले में उगाई जाती हैं। महराष्ट्र की जलवायों कोकर तड़ से लेकर पूर्वी विदर्वतक हल्दी के खेती के लिए उप्यूगत है। गर्मी के पानी के गंभीर कमी वाले च्षेतरों के लिए हल्दी नौ महिने की नगदी फसल है। सांगली बाजार एशिया में हल्दी के बाजार के रुट में प्रसिद्ध है। इस बाजार का इतिहास एक सदी का है। इस बाजार में महराष्ट्र के कोने कोने से और करनाटक से भी हल्दी आती है। हल्दी को इस बाजार में सही मुल्य में खरिदा और बेचा जाता है इसलिए सांगली के बाजार को फिसाथ अधिक पसंद करते हैं हल्दी का उपयोग रसोई की शान होने के साथ साथ हल्दी कई चमतकारिक आउशदिय गुनाउं से वर्पूर है अयुर्वेद में तो हल्दी को बहुत ही मतों को न माना गया है प्राचिन का हल्द से ही इसका उपयोग रूप को निखारने के लिए किया जाता है वर्तवान समय में हल्दी का प्रियोग उबटन से लेकर विविन्न तरह के क्रीमों में भी किया जाता है इस प्रकार महराष्ट्र हल्दी का प्रमुक उत्पादक है सरकार हल्दी का उत्पादम करने के लिए प्रोफसान के रूप में किसानों को उचित सहीता पुरदान कर रही है धन्यवाद करूं है